की रिपोर्ट दीवारे कभी भी गिर सकती है जिससे मकान गिर कर जन हाने का खत्रा बना हुआ है डाग घर मकान मालिक इसके शिकायत कई बार विभाग के आला अधिकारी से कर चुके हैं पर उनके कानों में जू तक नहीं रेंग रही है डाक विभाग की समस्याओं को लेकर कई बार शिकायत की जा चुकी है लेकिन समस्या जज की तस्बनी हुई है जरजर हो चुकी डाक विभाग की बिल्डिंग के पास बालिका कन्याशाला स्कूल वजजेन समाज का धार्मिक आयोजन इस्थल होने से कई लोग डाक घर के बरामदे में खड़े रहते हैं जिससे जरजर हो चुके बिल्डिंग कभी भी गिरने से जन हानी का खत्रा बना रहता है पूर्व में भी जाबवा जिले के थांदला में डाक विभाग की बिल्डिंग गिरने से बड़ी जन हानी हो चुकी है जिसके पूर्णा होती मेग नगर डाक विभाग कर रहा है जकना आदा से मनेश को मुट की रूपोर्ट पानी बहुत गिर रहा है जब पैसे जमाक नाते हैं कि बहुत है तो पानी पर गिर जाते हो डोक्रमुन पुरे खराब हो जाते हैं पानी लगातार गिवरा है अंदर तीन से चार इंच पानी लेवल में बरा जाता है इस काफी इस्टेशनरी वगिरा को नुकसान होता है उसके पाउजूत पांच सालों में जंचार मंत्री और सीपीमजी पीमजी आरो इंदोर इस्पी और अतलाम कलेक्टर जाबवा यां नग काफी मतलब इस्टेटी खराब है फिर भी बहुन खाली नहीं कर रहे हैं 5500 से मतलब अपने जम्में हुए हैं कोई प्रयास नहीं उनकी तरफ जैकि मेरी तरफ से 30 से 40 आवेजन दिये लिकित और कौपिक दिये जाए हैं इनली संचार मंत्री मौदय को भी मिना आवेजन दि पाने गिरता नहीं आगे खड़े रहते हैं तो जबी भी दूर गठना करता किस तरह के समझ्या हैं दाग बिवाग मती और अब नेट की समझ्या से आयज इन चलता ही नहीं है आम प्लिक परेशान नम भी परेशान काम करने वादे नेट कनेक्टी नहीं है और यह बिल्डिं अब भाग को कोई नीजी विल्डिंग नी दी गई है अब तक अब भी तक तो कोई नीजी बिल्डिंग नी दी गई है क्या मांग कर रहे हैं